हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे नए तरीके से उड़द दाल की बहुत ही स्वादिष्ट रेसिपी। ये दाल खाने में बहुत ही टेस्टी बनती है। इसे बनाकर देखिएगा, सभी को बहुत पसंद आएंगी और बहुत ही कम मसालों के साथ दाल बनकर रेडी होती है। तो चलिए रेसिपी देखते हैं। तो देखिए, उड़द की दाल बनाने के लिए हमें लेना है छिलके वाली उड़द की दाल। तो अगर आपके पास ये वाली दाल नहीं है तो आप बिना छिलके वाली भी ले सकते हैं, पर अगर है तो यही यूज़ कीजिएगा, इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो दाल को हमें पोंछ लेना है, जिससे दाल पे का जो पाउडर है वो पूरी तरह से निकल जाए। और साथ ही हमें क्या करना है, तो देखिए, जब भी हम कोई छिलके वाली दाल बनाएं तो उसे इस तरह से हाथों से अच्छे से प्रेस करते हुए इस तरह से कर ले, जिससे जो छिलके का बाजू का साइड रहता है वो कड़क रहता है, वो पूरी तरह से निकल जाए। तो देखिए, इस तरह से कर लेना है और साथ ही हमें इसे पछोड़ लेना है। तो देखिए, इस तरह से हमें इसे कर लेना है। तो 1 से 2 बार हम कर लेते हैं तो दाल एक बराबर सी हो जाती है। और जब हम दाल को बॉईल करने रखते हैं तब दाल के छिलके इस तरह से ऊपर नहीं दिखाई देते हैं। तो देखिए, इस तरह से हमें दाल को पूरी तरह से साफ़ कर लेना है। और साथ ही हम दाल को बॉईल करते हैं। तो दाल को बॉईल करने से पहले दाल को हमें तेल में भून लेना है। तो एक छोटा सा चम्मच भरकर तेल डालकर दाल को हमें हल्का सा भूनना है। तो दाल को भूनते समय दाल का कलर चेंज नहीं होना चाहिए और हल्की सी इसमें से भीनी भीनी सी खुशबू आना चाहिए, तब तक ही हमें दाल को भूनना है। तो इस समय दाल पूरी तरह से गर्म हो चुकी है, बहुत ही अच्छे से इसमें से खुशबू निकल रही है। तो अब हमें क्या करना है, इसमें पानी ऐड करना है। तो जो कटोरी से हमने एक कटोरी दाल ली थी उसी कटोरी से हमें 6 कटोरी इतना पानी लेना है। ये सही रेशो है उड़द दाल को बॉईल करने के लिए पानी का। तो देखिए, पानी हमें ऐड कर दिया है और साथ ही हमें क्या करना है, पानी में अच्छे से बॉईल निकल आए तब तक हमें इसे कुक करना है। तो इस समय हमने गैस की फ्लेम फुल रखी है और जब देखिए पानी में इस तरह से बॉईल आ जाता है तो ऊपर से दाल में झाग दिखाई देता है, तो इस झाग को हमें हटा लेना है। तो ये झाग अच्छा नहीं रहता है शरीर के लिए, ये शरीर में यूरिक एसिड बढ़ाता है। तो इसे देखिए हमें इस तरह से निकाल लेना है और पूरी तरह से इसे निकाल लीजिएगा। और जब हमने इसे निकाल लेना है उस समय हमें इसमें ऐड करना है हल्दी पाउडर। तो आधा चम्मच हम इसमें हल्दी पाउडर ऐड करते हैं और साथ ही हमें इसमें नमक भी ऐड करना है। तो आधा चम्मच हल्दी पाउडर और 1 चम्मच हमने नमक ऐड कर दिया है। और साथ ही हमें गैस की फ्लेम करना है मीडियम। मीडियम फ्लेम पर हमें इसकी 3 विसल निकालना है। आप जब भी उड़द की दाल कुक करें तो उसे फुल फ्लेम पर मत पकाइएगा, उसे मीडियम फ्लेम पर ही पकाना चाहिए, जिससे एक से एक दाना इसका सॉफ्ट गल कर रेडी होता है। तो देखिए, अब हमने कुकर लगा दिया है और हमें इसे निकालना है 3 विसल।
तो दाल में पानी का रेशो परफेक्ट है, इसीलिए ऊपर से पानी नहीं आता है। तो इस तरह से दाल कुक होकर रेडी हो चुकी है। तो इसे हम एक बार चेक कर लेते हैं। तो दाल को हम इस तरह से प्रेस कर कर देखें तो ये बढ़िया से सॉफ्ट हो जाना चाहिए। इतना ही हमें इसे कुक करना होता है। और ये अगर अच्छे से सॉफ्ट नहीं होती है तो आप इसकी और एक विसल निकाल सकते हैं। और साथ ही हमें क्या करना है, दाल और दाल का पानी अलग अलग दिखाई दे रहा है। तो देखिए इस तरह से हमें मथनी से इसे हल्का सा मैश कर लेना है, जिससे दाल बढ़िया से सॉफ्ट हो जाती है। तो देखिए इस तरह से कर लेते हैं तो दाल बराबर से मिलकर आ जाती है। तो दाल को हम चेक करते हैं तो दाल इस तरह से हो जाना चाहिए। और साथ ही हम दाल के लिए तड़का बनाते हैं। तो कढ़ाई में हमने तेल डालकर आधा चम्मच जीरे को भून लिया है और उसी के साथ आधा चम्मच हमने राई ऐड की है। राई और जीरा बढ़िया से चटक रहा है। तो अब हमें इसमें ऐड करना है करी पत्ता को। तो करी पत्ता हम इसमें ऐड कर रहे हैं 6 से 7 पत्ते। ये दाल ऑथेंटिक तरीके से बनाई जाती है, जिस तरह से गांव साइड में उड़द की दाल बनाई जाती है ना, उस तरह से आज हम दाल बना रहे हैं। और साथ ही हमने एक छोटा कटा हुआ प्याज भी इसमें ऐड किया है। प्याज को भी हम अच्छे से भून लेते हैं। गांव साइड में बनने वाला खाना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है, कम समय में बनता है, कम मसालों के साथ बनता है और सबसे ज़्यादा हेल्दी बनता है। तो देखिए इस तरह से हमें प्याज को भून लेना है। और साथ ही हम दाल के लिए एक मसाला बनाते हैं, इसीलिए हमने अदरक का छोटा सा टुकड़ा लिया है, उसी के साथ 2 हरी मिर्च ली है। साथ ही हमें 6 से 7 लहसुन की कलियाँ इसमें लेना है और उसी के साथ 2 चम्मच जितना सूखा नारियल लेना है। आप चाहो तो गीला नारियल भी ले सकते हैं। इसे हमें मिक्सी में चला लेना है। तो इस तरह से हमने महीन पीस कर इसे रेडी कर लिया है। इससे दाल का टेस्ट भी बढ़ता है और साथ ही साथ ज़्यादा हेल्दी भी हो जाती है। और उसी के साथ प्याज भी भून कर रेडी हो चुका है। तो अब हम इसमें सूखे मसाले ऐड कर देते हैं। तो हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर हमने इसमें ऐड की है। साथ ही हमने इसमें ऐड किया है धनिया पाउडर और गरम मसाला लेना है हमें आधा चम्मच। और उसी के साथ हमने इसमें हींग भी ऐड किया था, तो 1 पिंच इतना हींग ऐड किया था। तो मसालों को हम थोड़ा सा भून लेते हैं और साथ ही जो हमने मसाला पीस कर रेडी किया है वो भी हम इसमें ऐड कर देते हैं। तो इस मसाले में हमने सभी चीज़ों को कच्चा ही लिया है। तो अब हमें क्या करना है, गैस की फ्लेम पूरी तरह से लो रखना है। लो फ्लेम पर इस तरह से इसे हल्का हल्का प्रेस करते हुए मसाले को भून लेना है, जिससे मसाला पूरी तरह से अच्छे से भून जाए। तो इस तरह से जब मसाला सही से हो जाए उस समय हमें इसमें ऐड करना है उड़द की दाल को।
और दाल को डालने के बाद पानी डालने की हमें जल्दबाजी नहीं करना है, दाल को हमें मसाले के साथ बढ़िया से कुक करना है। तो अब हमें करना है गैस की फ्लेम फुल और फुल फ्लेम पर दाल को इस तरह से बढ़िया से चला लेना है। तो इस तरह से मसालों के साथ दाल की भुनाई करने से दाल में बहुत ही बढ़िया सा सौंधा सा टेस्ट आता है। तो 3 से 4 मिनट के लिए दाल को हमने मसाले में चला लिया था। साथ ही हमने कटा हुआ हरा धनिया इसमें ऐड किया है। और अब हमें इसमें ऐड करना है गर्मा गर्म पानी को। तो दाल को भूनते समय हमें पानी को पहले से गर्म करके रखना है और जो कुकर में हमने दाल को बॉईल किया है उसी कुकर में हम पानी डालकर दाल में ऐड करेंगे। तो अगर आपको क्रीमी सी दाल पसंद आती है तो आप इस तरह से दाल को अच्छे से मिक्स कर कर दाल बनाते हैं तो दाल के दाने पूरी तरह से फूट जाते हैं और ये दाल क्रीमी से ऐसी बनकर रेडी होती है। तो देखिए हमने पानी इसमें ऐड किया है, 1 कप के करीब पानी हमें ऐड करना है। आप चाहो तो जितने आपको थिक पसंद है उतनी थिक दाल बना सकते हैं। तो इस तरह से हमें दाल को मिक्स करना है। तो इस समय हम नमक को चेक कर सकते हैं। तो मुझे दाल में थोड़ा नमक कम लग रहा था इसलिए हम और आधा चम्मच इसमें नमक ऐड कर रहे हैं। और साथ ही दाल को हल्का सा खट्टापन के लिए हम इसमें ऐड करते हैं 1/4 चम्मच इतना आमचूर पाउडर। तो आमचूर पाउडर हमें 1/4 चम्मच ही ऐड करना है, इससे ज़्यादा नहीं ऐड करना है। या आप चाहो तो आमचूर पाउडर को स्किप कर भी सकते हैं। तो देखिए दाल को हमें 3 से 4 मिनट के लिए बॉईल लेना है और उसी के साथ दाल को दे रहे हैं हम तड़का। तो तड़का देने के लिए हमने घी लिया है। घी का तड़का बहुत ही अच्छा जाता है इस दाल के साथ में। तो घी जब गर्म हो जाए तब हमें इसमें ऐड करना है 1/4 चम्मच जीरा और साथ ही कटा हुआ लहसुन ऐड कर रहे हैं। तो ये हम 1 चम्मच ऐड कर रहे हैं। गैस की फ्लेम पूरी तरह से लो रखना है। 2 सूखी लाल मिर्च हमने इसमें ऐड की है। लहसुन जलना नहीं चाहिए, इस बात का ज़रूर ध्यान रखिएगा। तो देखिए हमें इसे इस तरह से लहसुन को चेक भी करना है और जब लहसुन में हल्का सा कलर चढ़ जाए उस समय हमें दाल को तड़का देना है। तो इस तरह से दाल भी अच्छे से बॉईल हो चुकी है। तो अब हम इसमें ऐड करते हैं 1/4 चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। और इस तरह से तड़का देने के बाद हमें तुरंत ही लीड लगाकर इसे 5 मिनट के लिए छोड़ना है और दाल का गैस हमें बंद कर देना है, जिससे तड़के का पूरा फ्लेवर दाल में अंदर तक मुड़कर आता है। और उसी के साथ हम इसमें डाल रहे हैं कटा हुआ हरा धनिया। तो इस तरह से गर्मा गर्म उड़द की दाल बनकर रेडी हो चुकी है। तो अगर आपने पहले इस तरह से उड़द की दाल नहीं बनाकर देखी है तो बनाकर ज़रूर देखिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। ये दाल सबसे ज़्यादा हेल्दी रहती है।
कैल्शियम भरपूर पाया जाता है उड़द के दाल में। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और भी रेसिपी देखने का मन हो या आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नई रेसिपी के साथ। Thank you for watching my video. आपका कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।